लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाए एक्टर सुशान सिंग राजपूत की आखरी फिल्म दिल बेचारा जल्द ही लोगों के सामने होगी वैसे 24 जुलाई को फिल्म का प्रीमियर डिजनी प्लस होट स्टार पर होने वाला है यानि फिल्म के रिलीज में अब बस अर्तालीस घंटे ही बचे है हलांकी जैसे जैसे फिल्म की रिलीज डेट नजदीक आ रही है वैसे वैसे फिल्म को लेकर लोगों की उत्सुपता भी बढ़ती ही जा रही है वैसे लोगों में फिल्म की उत्सुप्ता हो क्यों ना ये सुशान्त की आखरी फिल्म जो है जो उनकी मौत के बाद रिलीज होने वाली है बस लोगों को इतना बुरा लग रहा है कि फिल्म थिएटर के बजाए सीधे आनलाइन प्लेट फार्म पर रिलीज हो रही है डिजनी प्लस होटस्टार ने फिल्म के रिलीज से दो दिन पहले फिल्म को लेकर एक बड़ा एखलान किया है जैसे कि फिल्म कितने बज़े आएगी और इसे कौन कौन सकता है सुशान्त की ये फिल्म 24 जुलाई को रात के साथ दशमलव 30 बजे रिलीज होगी यानि शाम के समय हलांग की हमेशा ओनलाइन प्रेट फार्म पर फिल्मे रात के 12 बजे या फिर दिन के 12 बजे रिलीज होती थी लेकिन डिजनी प्लस होटस्टार दिल बेचारा को एक अलग समय पर रिलीज करेगी बात करें फिल्म देखने की तो ये फिल्म वो भी देख सकते हैं जुन्होंने सबसक्रिप्शन लिया हो और वो भी देख सकते हैं जो नहीं लिया हो मतलब ये फिल्म कोई भी देख सकता है चाहे वेह पैक लिया हो चाहे ना लिया हो बस फिल्म देखने के लिए मुबाइल में होट स्टार का एप होना जरूरी है तभी आप फिल्म इंटरनेट की मदद से देख पाएंगे ये सुशान्त के साथ फिल्म में नई एक ट्रेस से नजनसांगी को देखा जाएगा जो उनके अपोजेटन धजराएंगी सुशान्त की ये फिल्म हॉलिवूड की The Fault in Our Stars का हिंदी रीमेक है जिसका निर्देशक मुकेश चाह बढ़ाने किया है